नमस्कार, मैं doctor Jaiswal, plastic surgeon. Gynecomastia या मेल बूब्स ये कंडीशन होती है जिसमें चेस्ट की स्किन रहती है, उसके नीचे फैट या ग्लैंड जमा हो जाता है। मोस्ट ऑफ the time ये बारह से पंद्रह जो एज ग्रुप रहता है उसमें कुछ हार्मोनल चेंजेस होते हैं बॉडी में। कई बार फीमेल हार्मोन मेल हार्मोन का रेशियो अल्टर्ड होता है, फीमेल हार्मोन कुछ ज़्यादा हो जाता है मेल हार्मोन की तुलना में, इस वजह से ये फीमेल्स की तरह फैट और ग्लैंड जमा हो जाता है। नॉर्मली अपने आप ठीक हो जाता है या थोड़ा रहता है तो उसमें कुछ करने का ज़रूरत नहीं रहता है। अगर वो बहुत ज़्यादा रहता है, अच्छा नहीं दिखता है, बिना शर्ट के घूमने में दिक्कत होती है, टाइट टी शर्ट नहीं पहन पाते हैं, तो उन कंडीशंस में हमको इसमें कुछ ट्रीटमेंट करने की ज़रूरत पड़ती है। मोस्ट ऑफ the time इसमें कोई दवाई या कोई जिम जाना या कोई ऑइंटमेंट लगाने से कुछ उसमें फ़ायदा नहीं होता है। इसका सिंपल ट्रीटमेंट पहले टाइम तो ओपन सर्जरी होता था, अब हम लोग जो करते हैं लाइपोसक्शन प्रोसीजर करते हैं जिसमें कोई मेजर कट या निशान नहीं आता है, बिल्कुल एक छोटा सा होल करते हैं, उसके थ्रू कुछ सॉल्यूशन डालते हैं जिससे जो फैट रहता है या ग्लैंड रहता है उसको ब्रेक डाउन करते हैं, then उसी होल से उसको सक्शन करके निकाल देते हैं। मोस्टली पैंतालीस मिनट का प्रोसीजर रहता है और दो से तीन घंटे में आप वापस घर जा सकते हैं। लाइपोसक्शन करने के बाद यदि कुछ केसेस में कुछ ग्लैंड्स बचती हैं तो हम लोग एक छोटा सा इंसिजन लगाते हैं, जो हम लोग निप्पल का जो एरियोला रहता है और स्किन के जंक्शन पे लगाते हैं। वो छोटा सा इंसिजन से हम लोग बची हुई ग्लैंड को भी निकाल देते हैं। दोनों ही कंडीशन में कोई सिग्निफिकेंट स्कार मार्क नहीं रहता है। इस प्रोसीजर के बाद घर तुरंत जा सकते हैं, शाम से सारी एक्टिविटी कर सकते हैं। सिर्फ एक बेल्ट देते हैं हम लोग पहनने का, प्रेशर गारमेंट, वो फोर टू फाइव डेज अपने को नॉर्मल कपड़ों के अंदर पहनना पड़ता है। बाकी अगले दिन से आप सारा कुछ काम कर सकते हैं, सारा लगभग एक्टिविटी कर सकते हैं। जिम जाने में चेस्ट का फिजिकल वर्क को छोड़ के बाकी लगभग सारा वर्क चार से पाँच दिन बाद शुरू कर सकते हैं। एक बार करने के बाद ये दोबारा फिर से होने का कोई संभावना नहीं रहता है अगर इसको पूरी तरह से निकाला गया है। हम लोग जो है सेंट्रल इंडिया में मैक्सिमम नंबर करते हैं gynecomastia. बेसिकली हमारा मेन सेंटर इंदौर में है, लेकिन हम लोग भोपाल, नागपुर, रायपुर, लखनऊ में भी उपलब्ध होते हैं मंथली।